हेलो अंकल, मैं राहुल बोल रहा हूँ अंकल।
हाँ जी बेटा बोलो।
बारहवीं हो गई,
बहुत बढ़िया बेटा, आगे क्या करने का सोचा है?
उसी लिए फ़ोन किया अंकल। कौन सा कोर्स करूँ मैं?
कॉमर्स में किया है तुमने?
हाँ कॉमर्स में किया है, पर परसेंट अच्छे नहीं आए हैं। दोस्त कह रहे हैं कॉलेज मिलेगा नहीं।
कौन सा शहर है?
दिल्ली से बात कर रहा हूँ।
बेटा दिल्ली में तो नब्बे परसेंट पर भी कॉलेज ना मिलता। एक काम करो, सीए कर लो।
अच्छा सीए। अच्छा अंकल ये क्या होता है?
मेरी बात ध्यान से सुनना।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी
सीए कॉमर्स का किंग होता है, किंग। सीए बनने के लिए बस आपको तीन लेवल देने होते हैं, फाउंडेशन, इंटरमीडिएट और फाइनल।
हाँ जी। अच्छा तो मैं सीए बन जाऊँगा।
बस हो गई सीए।
अंकल सीए बन के सीए बन के कितना कमाते हैं?
एक लाख रुपया महीना।
एक लाख रुपए। अरे वाह अंकल, अरे वाह, तो कोई भी कर सकता है ये।
बस बारहवीं करी होनी चाहिए।
अच्छा ठीक है अंकल, ठीक है, thank you uncle, thank you so much, bye. तो अगर राहुल की तरह आपके भी किसी ने मज़े ले लिए तो घबराए नहीं। मेरी यही एडवाइस है कि कुएं में कूदने से पहले उसकी गहराई को नाप लेना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर गहराई है, आप देख सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Yogesh Verma and I am a chartered accountant by profession. CA के कोर्स का जो ये कुआं बना हुआ है, उसमें कूदने से पहले उसकी गहराई से परिचित होना बहुत आवश्यक है। और आज के वीडियो में हम सीए कोर्स की जो harsh reality है, सच्चाई है, जो लोग सफ़र करते हैं, जो problems आती है, उसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं, ताकि कहीं ये ना हो कि बाद में आप कहें कि जैसे मैं एंडोर्स करता हूँ सीए कोर्स को कि करना चाहिए, करना चाहिए, सबको करना चाहिए, करना ही चाहिए, कॉमर्स में हो तो करना ही चाहिए, बीकॉम करे तो करना ही चाहिए, इंटरेस्ट है तो करना ही चाहिए, बट कभी ये नहीं बोलते कि उसमें अटकना चाहिए। जी नहीं, मैं आज भी फेवर में हूँ, करना तो चाहिए, बट प्रॉब्लम आती है कि करने के चक्कर में लोग अटक जाते हैं, और उसके फेवर में मैं कभी नहीं हूँ शुरू से, ना सर ना। अभी लिंक्डइन पर मैंने एक दर्दनाक कहानी पढ़ी और अंदर से मेरे ये जुनून उठा कि आप सबसे बात करनी चाहिए, इस कोर्स की नेगेटिव्स के बारे में बात करनी चाहिए, ताकि हमारा माइंडसेट प्रिपेयर्ड हो कि हाँ भाई ये भी हो सकता है, ये हो रहा है। समझ रहे हैं आप? अभी एक किसी ने पोस्ट करा लिंक्डइन पे, चौबीस साल उम्र हो गई, बीकॉम हो गई, आर्टिकलशिप हो गई, इंटरमीडिएट का सेकंड ग्रुप नहीं निकला। ग्रुप वन के बाद आप आर्टिकलशिप स्टार्ट कर सकते हैं और डायरेक्ट एंट्री से तो वैसे भी आप कर ही सकते हैं, बट इंटरमीडिएट नहीं निकला।
अब क्या करें, अभी तो फाइनल बाकी है और कोई कोर्स किया नहीं है। ऐसे ऐसे लोग अटके पड़े हैं सीए कोर्स में, फाइनल में अटके पड़े हैं, 25 साल 27 साल उम्र हो गई है। और ये उनसे बात कर रहा हूँ जिन्होंने सीधा सीधा किया है, पहले ग्रेजुएशन, फिर 3 साल ट्रेनिंग, फिर एक डेढ़ साल थोड़ा अटक गए, पढ़ाई नहीं हो पाई, फिर रिज्यूम करा, तो ऐसे करके 25, 26, 27 साल तक उम्र हो गई है। उनसे बात ही नहीं कर रहा जिन्होंने बहुत लंबे समय से डिसकंटिन्यू करी हुई है। अब ये सारी प्रॉब्लम के बाद जब सीए बन जाते हैं, अभी प्रॉब्लम्स बता रहा हूँ, अभी प्रॉब्लम्स बता रहा हूँ, इतने सारे संघर्ष के बाद अगर बन भी गए तो फिर उसके बाद खूब सारे जो है सीएस बनने के बाद भी फ्रेशर एक कंप्लेन लेकर आते हैं कि भैया जॉब्स कहाँ है। वैसे देखा जाए तो जॉब्स की कमी नहीं है, बीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये, चालीस हज़ार रुपये कहीं ना कहीं अगर हाथ पैर मारोगे, इतना तो बीकॉम ग्रेजुएट को मिलता है, तो क्या सीए को नहीं मिलेगा? पर सवाल ये आ जाता है कि जब इतना ही कमाना था तो सीए क्यों करी हमने? ये मैं प्रॉब्लम्स बता रहा हूँ, सॉल्यूशन भी मिलेंगे आपको इस वीडियो में, टेंशन ना लें। ये प्रॉब्लम है। आप प्रैक्टिस सेटअप करने जाते हैं अपनी सीए की, तो आने वाले कई सालों तक इनकम का कोई सोर्स नहीं, अच्छी प्रैक्टिस के लिए अच्छे रिसोर्सेज नहीं, इनकम नहीं। जॉब करने जाते हैं तो सबको बड़ी जगह पर नौकरी नहीं मिलती, छोटी जगह पर करना नहीं चाहते। बहुत सारे फ्रेशली क्वालिफाइड सीएस अनएम्प्लॉयड घूम रहे हैं, जबकि ऐसा कोई मोटिव नहीं है, उनके पास काम हो सकता है अगर वो करना चाहें तो। वो खुद ही नहीं कर रहे, क्योंकि वो कह रहे हैं अगर हमने कम पर स्टार्ट कर दिया तो फिर हम ज़्यादा पर कैसे जाएंगे, बहुत समय लग जाएगा हमें, इसलिए हम स्टार्ट ही ज़्यादा पर करेंगे, चाहे समय ज़्यादा लग जाए, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। सीए बनने की गाथा सुना दी, सीए कर रहे हो उसकी गाथा सुना दी आपको। पेपर क्लियर नहीं होते, मल्टीपल अटेम्प्ट हो जाते हैं, डीले हो जाता है, आर्टिकलशिप अच्छी जगह से नहीं मिल पाती है, प्रैक्टिकल एक्सपोजर नहीं मिल पाता है, समय बीत जाता है और आप सोचते हैं अगर मैंने इस समय में कुछ और कर लिया होता तो शायद मैं आज यहाँ पर नहीं होता। तो अब हम आपको समझाते हैं कि इसकी गहराई कितनी है और आपको इसमें उतरना चाहिए या नहीं उतरना चाहिए। यदि उतर गए हो तो उसमें तैर कर कैसे जाना है वो भी आपको सिखा देंगे। दोस्तों, मेरा ये मानना है कि अगर आप कॉमर्स के छात्र हैं और अपनी बीकॉम करने वाले हैं या कर रहे हैं, तो जाने अनजाने में आप accountancy, cost accountancy, law, company law जिसमें आता है, income tax, GST, management accounting, auditing, ये सब आप पढ़ेंगे। जाने अनजाने में आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही। मेरा ये मानना है कि अगर वो आप दिखावे के लिए पढ़ाई कर रहे हैं कि पेपर पास करना है बस, बीकॉम का तो एक डिग्री मिल जाएगी, जो पिछले 10 साल के पेपर आए हैं वो पढ़कर चले जाएंगे और उसके बाद जाकर लिख कर आ जाएंगे, वही ऑब्जेक्टिव है कि उसके बाद फिर हमें कुछ हायर स्टडीज़ में एमबीए करनी है या कुछ और स्किल बेस्ड कोर्स करना है, जो भी आप चाहें जॉब करनी है तो ठीक है, आपकी वो अप्रोच सही है। बट यदि सच में आप उसका ज्ञान लेना चाहते हैं, सच में पढ़ाई करना चाहते हैं, भाई ऑडिटिंग है तो ढंग से सीख लो, इनकम टैक्स है तो ढंग से सीख लूँ, तो उतनी इन डेप्थ नॉलेज बीकॉम में आपको नहीं मिलेगी। और जो टीचर्स वहाँ पर पढ़ाएंगे, मैं बता रहा हूँ majority teachers even in the top colleges सारे बढ़िया नहीं होते, और बाकी कॉलेजेस का तो आपको पता है हाल, पढ़ाई कितनी होती है। मेजॉरिटी टीचर्स आपको वो लेवल की नॉलेज नहीं दे पाएंगे जो एक सीए इंटरमीडिएट में मिलती है, जो कोई भी चार्टर्ड अकाउंटेंट पढ़ाता है, जो स्टैब्लिश टीचर्स हैं ऑनलाइन पढ़ाते हैं, वो जो आपको नॉलेज देंगे वो आपके बीकॉम की नॉलेज से कई ज़्यादा होगी, कई क्रिस्टल क्लैरिटी के साथ होगी, इन डेप्थ होगी, पूरी होगी। तो यदि वो आपका पर्सपेक्टिव है कि नॉलेज लेनी है पूरी और कॉमर्स की लेनी है, तो भैया सीए में आप आ जाइए, सीए को कर लीजिए अगर आपका यही ऑब्जेक्टिव है, और ढंग से पढ़ाई करिए, अपना इंटरमीडिएट को क्लियर करिए। अगर हो पाता है तो फिर भैया अपनी गाड़ी को आगे चलाइए, ना आपको आगे चलाइए, तैर कर आगे जाइए। और अगर नहीं हो पाता है, एक अटैम्प्ट, दो अटैम्प्ट, तीन अटैम्प्ट, मल्टीपल अटैम्प्ट के बाद भी क्लियर नहीं हो रहा और बीकॉम चल रही है, आपकी फाउंडेशन आप कर चुके हो, उस रूट से आप कर रहे हैं, नॉलेज ले ली, क्लियर नहीं हुआ, कोई नहीं, ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, एक एक्सपीरियंस मिल गया, आपको लगता है ठीक है, this is not your cup of tea, just leave it and after graduation do something else. वैसे भी तो आप सारी चीज़ें ग्रेजुएशन के बाद ही करने वाले हैं, चाहे आप सीएफए कोर्स कर लें या एमबीए कर लें या जो आप कर लें, बीकॉम के साथ तो कुछ नहीं कर रहे। तो तब जो है आपको सीए को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। और उनके लिए जिनको नॉलेज लेनी है, जो लोग सोच रहे हैं कि बीकॉम में तो पढ़ाई है, अगर यही सीए इंटरमीडिएट में सब्जेक्ट्स आने हैं तो ढंग से ही पढ़ाई कर लो, बीकॉम की बीकॉम हो जाएगी, सीए इंटर का सीए इंटर निकल जाएगा, और निकल गया तो फिर आपका जो है भविष्य सुहाना है। Then you have to make a call कि whether you want to do articleship और you don't want to do CA. उसके बाद भी आपके पास ये ऑप्शन है आपके हाथ में कि कई लोग होते हैं जिनका आईएम में सिलेक्शन होता है, थर्ड ईयर में आप कैट के एग्जाम्स दे देते हैं, या आप जॉब कर लेते हैं बीकॉम के बाद और उसके बाद आपको लगता है कि अब हम कैट देंगे तो नेक्स्ट ईयर हमारा आईएम में हो सकता है। तो आपके पास वो भी पूरा पूरा सिनेरियो है। मैंने बहुत सारे अपने सीए फ्रेंड्स को देखा है जिन्होंने सीए छोड़कर आईआईएम या फिर बाहर की यूनिवर्सिटी से जो है एमबीए करी है। मे भी उन्हें लगता है कि तीन साल हमें नहीं देने, हमारे पास बेटर ऑप्शन है, हम बहुत इंटेलिजेंट हैं, हमारे पास ऑप्शंस अच्छे हैं, वहाँ हमारी सक्सेस रेट बहुत हाई है। तो वो आपको अपना पर्सनल डिसीजन लेना पड़ेगा कि आपको सीए में उसके बाद आगे जाना है इंटरमीडिएट क्लियर करने के बाद, या आपके पास और बेहतर विकल्प मौजूद है। बट मेजॉरिटी केस में मुझे नहीं लगता कि जिसने इंटरमीडिएट क्लियर करा है वो उससे डेविएट करेगा। मेजॉरिटी केस में कभी डेविएट नहीं करेगा और अपने सीए कोर्स में वो आगे बढ़ेगा। तो अगर आपका इंटरमीडिएट क्लियर हो गया है तो उसके बाद की जर्नी तो बहुत आसान है। आपको जो है बीकॉम हो गया, इंटरमीडिएट हो गया, तो अच्छी फर्म भी मिल जाएगी। अच्छी फर्म का मतलब है जहाँ पर चार पांच पार्टनर्स हों, कई सारे आर्टिकल्स हों, पाँच सात आर्टिकल्स एक ऑफिस में काम करते हों, एक दो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स पार्टनर के अलावा हो जो आपको गाइड कर सके, असाइनमेंट पर आपके साथ जा सकें, उस फर्म में आप ट्रेनिंग करें। आपको लगता है कि नहीं यहाँ पर मोनोटोनस हो रहा है तो ग्यारहवें महीने में ट्रांसफ़र लें, जल्दीबाजी ना करें, आराम से ट्रांसफ़र लें, फर्म को कुछ डिलीवर कर कर दें।
काम सीखें, काम करें और फिर ट्रांसफ़र लेकर किसी दूसरी फील्ड में जाएं, वहाँ का काम सीखें। लास्ट ईयर में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग का भी ऑप्शन है, वहाँ भी आप जा सकते हैं। तो जिसका इंटरमीडिएट बोथ ग्रुप्स क्लियर है उसके लिए तो आर्टिकलशिप एक्सपीरियंस को स्ट्रॉन्ग बनाने का काम करना चाहिए, जिसमें ICAI कुछ भी आपकी हेल्प नहीं करेगा। ये फैक्ट है। आपको लग रहा है कि भाई मेरी इंटरमीडिएट हो गई तो ICAI मुझे आर्टिकलशिप दिलवा दे, सीए बन गए तो ICAI मुझे जॉब दिलवा दे, वो आपका थोड़ा सा हेल्प ज़रूर कर सकते हैं, बट ये उन्होंने ठेका नहीं लिया। और जहाँ तक मैंने एमबीए के इंटरव्यू डाले फॉरेन यूनिवर्सिटी के, तो वो भी कोई जॉब प्लेसमेंट नहीं दिलवाते। बीस बीस पचास पचास लाख रुपए खर्च करने के बाद भी जॉब प्लेसमेंट की कोई गारंटी नहीं है। आपको अप्रोच करना पड़ेगा, आपको वहाँ पे दस दस राउंड इंटरव्यू के क्लियर करने पड़ेंगे, तब जाकर जो है आपकी बाहर जॉब लगती है। तो जैसे बाहर की यूनिवर्सिटी में स्ट्रगल करना पड़ता है इतने लाखों रुपए लगाने के बाद भी, तो स्ट्रगल तो आपको यहाँ भी करना पड़ेगा। जॉब मार्केट में फाइट तो आपको ज़रूर मिलेगी, क्योंकि हमारा कोर्स बना है कि आप सर्विसेज प्रोवाइड करें, सीए का काम करें, बट हम चाहते हैं हम फाइनेंस में जाएँ, हम एमबीएस वाली जॉब करें, हम इंडस्ट्री में काम करें, तो वहाँ पर जो है आपको फाइट करनी पड़ सकती है। उन लोगों से जो इंडस्ट्री के लिए जॉब ढूंढ रहे हैं उनसे फाइट करनी पड़ेगी। अगर आप अच्छे होंगे तो आपको ज़रूर जॉब मिलेगी। सीए की आर्टिकलशिप हो गई है तो ज़रूर मैं सलाह देना चाहता हूँ कि आप एक एड ऑन कोर्स ज़रूर करें, क्योंकि आर्टिकलशिप के साथ एक कोर्स अलाउड है और आप ज़रूर एक बैकअप कोर्स करें, या तो दो साल का कुछ डिस्टेंस से एमबीए कर लें, या कुछ ऑनलाइन एमबीए में कुछ अच्छा अगर आपको लगता है कि सीखने मिल रहा है तो कर लें आप, या कोई सीएफए में इंटरेस्ट है तो वो कर लें, सीएस या सीएमए में इंटरेस्ट है, लॉ में इंटरेस्ट है एलएलबी कर लें। तो कहने का मतलब है आर्टिकलशिप के साथ एक कोर्स आप ज़रूर करें जो भी आपको अलाउड किया गया है। रेगुलर नहीं हो पाएगा, कॉरेस्पॉन्डेंस एक हो पाएगा, तो उसे आप ज़रूर कर लें पहले दो साल में, तीन साल में, जो आपकी फाइनल की पढ़ाई से मैच करे या उसका एक दो सब्जेक्ट भी कवर हो जाए, तो ऐसा आप कोई कोर्स ज़रूर करें ताकि तीन साल के बाद आप ना ही सिर्फ ग्रेजुएट रहें, बल्कि आप ग्रेजुएट के साथ एक पोस्ट ग्रेजुएशन डिग्री भी होल्ड करके रहें और अपनी तीन साल की आर्टिकलशिप भी करके रहें। अब उसके बाद आपको सिर्फ जो है फाइनल क्लियर करना है, और जब क्लियर होगा आप सीए बन जाएंगे सर, और नहीं क्लियर हुआ तो कोई बात नहीं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं जैसे बाकी सारे हैं, आप उसमें अपने आप को आगे लेकर चलिए, जॉब करिए, नौकरी करिए, कोई और प्रोफेशनल डिग्री का बैकअप आप कर ही चुके हैं, एसीसी हो, सीएफए हो, वो आप कर ही रहे थे, जो भी आपने चूज़ किया, और नहीं करा और सीए फाइनल नहीं होता तो फिर चूज़ कर लें, जॉब करें और जॉब के साथ जो कोर्स हो सकता है वैसा कुछ करें। और सीए फाइनल में अटक गए और आपने कोई भी कोर्स स्टार्ट नहीं करा साथ में, तो देर नहीं हुई है, चाहे पच्चीस साल उम्र हो, सत्ताईस साल हो या अट्ठाईस साल हो, फाइनल नहीं क्लियर हो रहा है तो नौकरी ढूंढें और नौकरी के साथ कोई पैरेलल कोर्स करें जिसमें सिर्फ पेपर क्लियर करने होते हैं, and that is also equivalent to CA, चाहे वो सीपीए हो, चाहे वो सीएफए हो, चाहे वो कोई भी और कोर्स हो, वो आपको चूज़ करना पड़ेगा। कहीं ना कहीं से प्रोफेशनल डिग्री आपको लेनी पड़ेगी, चाहे आप कोई भी लें। सीए होती है तो अच्छी बात है, नहीं तो जितना सीखने मिला उसको पूरा यूज़ करके कोई और प्रोफेशनल डिग्री ले लें। अगर नहीं होती है तो भैया अब कई स्टूडेंट आते हैं पूछने के लिए कि सीए हो गई है तो अब क्या हम सीएस भी कर लेते हैं, हम सीएफए भी कर लेते हैं, सीएमए भी कर लेते हैं, एमबीए भी कर लेते हैं। सीए हो गई है तो भैया मत भागो, फिर जो जॉब की रिक्वायरमेंट उस हिसाब से करो आप। और सीए नहीं हो पा रही है, फाइनल में अटक रहे हो, तो फिर आप जो है एक और कोर्स को स्टार्ट करें, भले ही अपनी आर्टिकलशिप में स्टार्ट करें, और देरी हो गई है तो कोई बात नहीं, अब स्टार्ट करें और साथ में नौकरी भी स्टार्ट करें, खाली ना बैठें। सीए फाइनल के स्टूडेंट को समझना चाहिए अगर उसकी आर्टिकलशिप हो गई है कि उसकी जो पावर है, उसकी जो नॉलेज है, वो एक नॉर्मल ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट से ज़्यादा है। उसको अपने आप को वैल्यू करना चाहिए, उसे अपने आप को स्ट्रगल में लेकर चलना चाहिए कि ठीक है, नॉलेज के साथ अब नाउ कम्युनिकेशन स्किल्स थोड़ा और इम्प्रूव करेंगे ताकि इंडस्ट्री में जॉब मिल सके। जैसे बाकी ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएट लड़ रहे हैं तो आप भी उनको कम्पीट तो कर सको। तो उस एंगल से तो आपको काम करना ही पड़ेगा, चाहे सीए बनने के बाद करो, बनने से पहले करो, वो तो करना ही पड़ेगा। इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग में जो गए हैं उन्हें पता है, क्योंकि वहाँ तो फाइट है, वहाँ तो पाँच छः राउंड होते हैं इंटरव्यूज़ के। तो उन्होंने अपने आप को पहले इक्विप कर लिया, सीए बनने के बाद उन्हें दिक्कत ही नहीं आएगी क्योंकि वो उस प्रोसेस में जा चुके हैं और वो आगे निकल जाएंगे। तो सबका अपना अपना टाइम आता है भाई, जैसे कहा गया अपना टाइम आएगा, तो जब आएगा तब आएगा। मैं कॉलेज में गया और कॉलेज में कई ऐसे स्टूडेंट थे कि जिनकी फर्राटेदार इंग्लिश थी, प्रेजेंटेशन थी, डिबेट कंपटीशन में जाते थे, इंडिया को रिप्रेजेंट कर चुके हैं। अब हमने ऐसा कुछ नहीं करा, अब मैंने ऐसा कुछ नहीं करा अपनी स्कूल टाइम में, तो इसका मतलब ये नहीं मैं बाद में नहीं कर सकता। मैंने तीन साल में सीखा, कई लोग सीख कर आए थे, उन्होंने अपने बचपन से अच्छी फैमिली बैकग्राउंड, अच्छा उन्हें बहुत रिसोर्सेज मिल गए, कईयों के पास रिसोर्सेज कम थे। तो जब जागो तभी सवेरा। अगर पहले अपना बचपन बर्बाद कर दिया, पढ़ाई लिखाई में ध्यान नहीं दिया है, मौज मस्ती में निकाल दिया, तो अब जागे हो तो अब आगे बढ़ो भैया, और पढ़ाई करें जहाँ इंटरेस्ट है वैसी पढ़ाई करें, जो पैशन है उसे परस्यू करें, तो आप सीए में ज़रूर सक्सेसफुल होंगे, क्योंकि सीए के साथ आप एक बैकअप तो कर ही रहे हैं और इसका भी आप गैम्बल तो खेल ही रहे हैं। और मैं तो उन आईएएस वालों से कहना चाहता हूँ जो आईएएस की पढ़ाई कर रहे हैं, ग्यारह लाख लोग जो कैंडिडेट्स हैं, सीए में एक दो लाख स्टूडेंट ही हैं भैया, देखा जाए तो इफेक्टिव। आईएएस ग्यारह लाख करते हैं, हज़ार बनते हैं हर साल, बाकी लगे हुए हैं ना। पर कितने ऐसे हैं जो खाली लगे हुए हैं, सब अपनी नौकरी कर रहे हैं, सब कोई प्रोफेसर है, कोई पढ़ाई कर रहा है अपनी कुछ हायर स्टडीज, साथ में आईएएस की प्रिपरेशन करे जा रहे हैं, एक साल, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल। तो आप भी अगर सीए की आर्टिकलशिप हो गई है और सीए में आप लगना ही चाहते हो, फाइनल क्लियर करना ही चाहते हो, करो ना, पर नौकरी धंधा अपना ना छोड़ें, उसे ज़रूर आप चालू रखें। ये मेरा सजेशन है। अगर कोई आपके कमेंट्स हैं, सुझाव हैं या कुछ पूछना चाहते हैं तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें। हमारी एप्लीकेशन जो लर्न्स अप है उसे ज्वाइन करें, जिसमें हम प्रैक्टिकल ऑडिटिंग फ्री दे रहे हैं। अगर आपको स्टैट ऑडिट का एक्सपोजर नहीं मिला है तो वहाँ सीनियर पार्टनर जो हैं सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं डिटेल में, तो उसे सुन लें, आपको काफ़ी नॉलेज मिल जाएगी। हर हफ्ते जो है हम पॉडकास्ट का नया एपिसोड अपलोड करते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। जय हिंद एंड बाय बाय।